वरुन गांधी ने उठाया ऐसा कदम पूरा हिंदुस्तान आया एक फैसले के साथ सैनिकों के सम्मान में वरुन गांधी मैदान में देश के पहले नेता ने छोड़ी पेंशन विधायक सांसत को नहीं मिलेगी पेंशन वरुन की चिठी से हिल जाएगा देश पिछले कुछ दिनों से देश में एक सवाल है जब देश के सैनिकों को पेंशन नहीं तो फिर विधायकों और सांसिदों को पेंशन क्यों ये बात फेस्बुक ट्विटर पर सब ने लिखी लेकिन जब बात आई खुद पर अमल करने की तो सब पीछे हड़ गये यहां तक कि सेना अध्यक्ष रह चुके वीके सिंग भी ये कदम नहीं उठा पाए रक्षा मंतली राजनाथ सिंग भी सैनिकों के सम्मान के लिए वो नहीं कर पाए जो वरुन गांधी ने कर दिखाया है जब कोई नेता देशित में कदम उठाता है तो उसकी तारीफ करनी चाहिए वरुन गांधी देश के पहले नेता होंगे जिनोंने अगनी वीरों को पेंशन न मिलने के मुद्दे पर अपनी भी पेंशन छोड़ दिये ये एक शुरवात है क्योंकि आने वाले दिनों में वरुन गांधी कुछ ऐसा करने वाले जिसके बाद पी एम मोदी से लेकर सी एम योगी तक सब को मजबूर होना पड़ेगा देश के हर नेता को पेंशन छोड़ने का एलान करना होगा और सदन में इसके लिए कानून लाना होगा जो वर्दी में जाते हैं और ताबूत में आते हैं अगर उन्हें पेंशन नहीं तो फिर नेताओं को क्यों इसी भावना को समझते हुए देश के पहले सांसत का ये एल क्या हम विधायक सांसद अपनी पेंशन छोड़ ये नहीं सुनिश्चित कर सकते कि अगनी वीरों को पेंशन मिले। सेना में जाने वाले जवानों का कोई नेता होगा तो वो वरुन गांदी होंगे। साल की जा सकती है पेंशन रोका जा सकता है तो फिर नेताओं पर बेताहाशा खर्च क्यों नहीं रोका जा सकता है। 2018 RTI के मताबिक एक सांसत पर एक साल में 72 लाख रुपए खर्च होता है यानि 6 लाख रुपए महीना। 2014 से 2018 तक करीब 15.54 अरब रुपए खर्च किये जा चुके हैं। संविधान भत्ता 70 हजार फरनीचर भत्ता 1 लाख दफतर का खर्च 60 हजार यानि सैलरी मिलाकर करीब 75 लाख साल में एक सांसत कमाता है। देश बदलने का ठेका सिर्फ सैनिक क्यों ले नेताओं को भी लेना चाहिए और वरुण गांदी की तरह आगे आकर पेंशन सैलरी छोड़नी चाहिए। अब सवाल उठता है क्या पीएम मोदी कुछ ऐसे कदम उठा सकते हैं जिसने देश में किसी नेता को पेंशन ना मिले। ऐसा इसलिए किया जाना चाहिए क्योंकि एक ही सीट पर काई उमीदवार होते हैं और देश पर बोज बढ़ता है। पीएम मोदी ने सत्ता में आने के बाद लाल बत्ती पर प्रहार किया जिसका संदेश समाज में अच्छा गया। वरुण गांधी पेंशन खत्म करने के लिए जो जुठी पीएम को लिखने वाले हैं उस पर फैसला सकारात्मक रहता हैं तो देश के बदलाव में हमारे नेताओं का एक सीधा योगदान होगा।